जिला कांगडा में नशा माफिय की कमर तोड़ने वाले वरिस्त आईपिस अधिकारी डॉक्टर अतुल फुल जेरे फिर से नशा माफिय की खिलाफ जंग लड़ेंगे वश्ट 2009 में S.P. कांगडा रहते हुए डॉक्टर अतुल ने नशा माफिय की कमर तोड़ दी थी यहां तक कि उन्होंने शिक्षन संस्थानों के आसपास चर्स्व अन्यमादिक परदार्त वेचने वालों के वकाईदा फोटो तक सारवजनिक स्थानों में लगबा दिये थे इसके बाद नशा माफिया पर काफी हद तक काबू पा लिया गया था लोग नशे की सौधागरों के बारे में तुरंट पुलिस को सूचना देने लगे थे धरमचाला में उन्होंने आईजी नौर्थ रेंस के रूप में कारेबार संभाला इसके बाद बाचीत में उन्होंने कहा कि कुछ वर्षल से नशा माफिया पंजाब के अलाबा हिमांचल के सीमांत कि शेत्रों में शक्रिया हो गया है के युवाओं को इसकी चपेट में ले रहा है नशे की सौधागरों पर नकिल कसने के लिए जल्द ही एक खाखा तियार किया जाएगा ताकि इनकी मुख्य जड़ों तक पहुँचा जा सके इसके लिए एस पी चमबा कांगडा वो उना को नसा बेचने वालों की पहचान की निर्देश दिये गे हैं नशे की चपेट में आ रहे है युवाओं को बचाने के लिए पुलिस जागरुकता कारेकरम में कुछ वदलाव करेगी उन्होंने कहा कि चमबा जिला के साथ लगती जब मुकश्मेर की सीमा में सुरक्षा के लिए जो भी बदलाव करने होंगे वो किये जाएंगे इसके लिए वो जल्द चमबा का दोरा करेंगे आईजी उत्रिक शेतर डॉक्टर अतुल एक चिकिस्तक से पुलिस अधिकारी बने डॉक्टर अतुल दोहजार एक बैच के आईपेस अधिकारी हैं हिमांचल कार्डर के IPS अधिकारी डॉक्टर अतुल फुलचेरे एक दशक तक हिमांचल में सेवाईं दे चुके हैं, आठ साल उन्होंने केंदरिय प्रती नियुक्ती के तहत CBI में सेवाईं दी हैं कांगडव उन्हा में पुलिस अधिक्षे के पद पर रहते हुए अतुल ने के बड़े अपराधियों को सबक सिखाया था, धरमशाला में आयोजित पहले IPL में सुरक्षा विवस्था के लिए तयार किया गया डॉक्टर अतुल का रोड मैप आस भी बहुत एहम भूमिका नि चुका है, उन्होंने जिला कांगड़ा का पुलिस पर मुख रहते हुए एक महा में एक सो, 93 सूचना के अधिकार के तहद मांगी गई जानकारियों का निप्टारा किया था, उन्होंने 2009 में ही DCP डिस्क पर 2010 में शिमला में भी विशे शेवाओं के लिए समानित किया जा च उन्हें रास्तपती अवार्ड में मिल चुका है इसके अलावा हमारा एक महत्वत्पूर्ण उद्देश यह भी है कि जो दो इंपोर्टन अजेंडा है हमारे एक तो नशानिवारन आजकल जो ड्रग्स का जो काम चल रहा है जो ने बच्चे ड्रग्स के तरब जा रहे हैं तो उसमें जो उसका काम हो रहा है उस पे हम कैसे रोक लगा ले इसके लिए हम विवीत प्रयास कर रहे हैं हमारे तीने ओ जिले के स्पी उसमें काफी विवीत प्रयास कर रहे है चित्टे को या चरस को गांजा को या पिर पॉपिस्टो को पकड़ना एक तरकी करवाई है उसके जो परपेटेटर से उनको पकड़ के सजा द नशारा निवारान समितिया बनाई जा रही है और तीनों जिलों में ये एफेक्टिवली फंक्शन करेगी ऐसी एफेक्षा करते हैं जो पब्लीक एंगेजमेंट है उसको हम ज़्यादा हारनेस करना चाहते हैं ताकि लोगों में लोगों के बीच जाके लोगों के तरफ प्रत पैदा कर पाये ताकि हम अपने निक्स जनरेशन को बजाया सके तो इसका एक हम सभी तीनों जिलों के एस्पी और हम सब प्रतनेशील है और हमारे पुलीस हेड़कॉर्टर से भी यही डायरेक्शन साती रहती है और मारेक्शन होता रहता है इसके अलावा हम एक्सिडेंट् बढ़ रहे है और इसमें मिरुश जाने जा रही है तो यह भी हमारा आजेंड़ा है कि हम एक्सिडेंट को कैसे रूप पाए और जो विविद इसमें जो स्टेक होल्डर्स है उसको मिकत्रीफ करके संगटी तरह से हम इसको कैसे कम किया जाता है इस पे विशेंट्टर से हम